नमस्कार दोस्तों, मैं हूं MANOJ KUMAR और आज हम लोग बात करेंगे CONSOLIDATE पे। ठीक है, ये ऑप्शन आपको मिलेगा यहाँ डेटा में जाने के बाद जो है यहाँ पे CONSOLIDATE मिल जाएगा। ठीक है, इसको किस तरह से यूज करते हैं उसके लिए देखिए क्या है कि हमारे पास कुछ डेटा है। ठीक है, यहाँ पे कुछ डेटा दिया हुआ है। ठीक है, और जैसे कि ये 2001 का डेटा है, जनवरी फरवरी मार्च, और इसका नेम दिया हुआ है, इंडिविजुअल डेटा है। ठीक है, और ये 2002 का डेटा दिया हुआ है, 2002 का सेम जुलाई तक, और इधर नेम दिया हुआ है, और यहाँ पे 2003 का डेटा हुआ है। हमारे पास टोटल 3 सीट है, 3 ईयर का डेटा दिया हुआ है। ठीक है, और मैं चाहता हूँ कि ये 3 ईयर का डेटा जो है सभी को मैं एक ही सीट में, ओनली वन सीट में जो है सभी को जो है को, आ, को आ, लेके आऊँ। ठीक है, तो ये मतलब कि ये तीनों ईयर का डेटा को मैं एक नया सीट में लेके जाता हूँ। नया सीट में ले जाने के बाद जो है ऑप्शन क्या है इसका, इधर में रिबन टैब में डेटा में जाएंगे। डेटा में जाने के बाद जो हमारे पास एक ऑप्शन आता है, वो ऑप्शन क्या आता है, CONSOLIDATE. ठीक है, अगर इस ऑप्शन में जाएंगे तो हम लोग अगर यहाँ पे क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद जो है अभी रेफरेंस पूछ रहा है। ठीक है, क्या रेफरेंस चाहिए। ठीक है, रेफरेंस डेटा क्या है, अगर रेफरेंस डेटा में हम लोग 2001 में जाएंगे, यहाँ पे देखिए 2001 का डेटा मैं रेफरेंस ले रहा हूँ, पूरा ये सीट रेफरेंस ले रहा हूँ। ठीक है, और ये पूरा सीट रेफरेंस लेके, ठीक है, इसको मैं ऐड कर दे रहा हूँ। ठीक है, ऐड किया। नेक्स्ट डेटा क्या चीज़ का है, 2002 में जाऊंगा, 2002 का भी सेम है, पूरा डेटा लिया। ठीक है, और यहाँ पे ऐड कॉलम में जाके ऐड कर दूंगा। ठीक है, और कौन सा डेटा चाहिए, ये 2003 का, यहाँ 2003 का डेटा लिया। ठीक है, अभी इसको ऐड कर दिया। ठीक है, अगर ऐड करने के बाद जो है ऐड कर दिया। और इसमें एक चीज़ बताना भूल गया, यहाँ पे देखिए कि यहाँ पे बहुत सारा फंक्शन जो है, ठीक है, इसमें फंक्शन में सम है, काउंट है, एवरेज है, मैक्स है, मीन है, आपको क्या चाहिए उस डेटा के ऊपर वो सभी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। उस तरह से फंक्शन आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, और अप्लाई करने के बाद नीचे के यूज लेवल और top left column create link. ठीक है, मैं ये तीनों भी बताऊंगा, लेकिन पहले क्या है मैं तीनों को लेके जस्ट ऐड करके ओके कर दे रहा हूँ। ठीक है, अभी देखिए सिर्फ ओके कर दिया। ओके कर देने के बाद देखिए क्या हो गया, ये सिर्फ डेटा जो है मैं सम किया था तो फर्स्ट, फर्स्ट में देखिए 150 आया। 150 कैसे आया, देखिए यहाँ 40 प्लस 60 100 हो गया, प्लस 2150। तो ये तीनों ईयर का जो है डेटा को जो है ऐड करके, ऐड करने के बाद जो है यहाँ पे आपको डेटा दे दिया। ठीक है, तो ये तो था फर्स्ट। और नेक्स्ट मैं देखता हूँ इसी का एक और कैसे किया इसको, डेटा कंसल्टेशन में जाके अगर यहाँ से पहले से ऑलरेडी वन टाइम सेलेक्ट कर लिया तो ऑलरेडी है, मैं इसको डिलीट करके फिर से बता रहा हूँ क्या क्या किया मैं। ठीक है, ये सभी मैं डिलीट कर दिया, मैं यहाँ पे मुझे चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे क्या सारा ऑप्शन मिल रहा है, सम है, काउंट है, एवरेज है, सभी क्या करना चाह रहे हैं आप, ठीक है। आपको मुझे सम चाहिए मुझे अभी, और रेफरेंस में जाने के बाद, ठीक है, रेफरेंस में जाने के बाद 2001 का डेटा लूँगा मैं, ठीक है, 2001 का पूरा डेटा लिया, ठीक है, और इसको ऐड कर दिया। फिर जो है 2002 का डेटा लेंगे, 2002 का डेटा लेके पूरा लेके इसको ऐड कर देंगे। उसके बाद क्या करना है, 2003 का डेटा लेंगे, ठीक है, ये पूरा डेटा लिया, लेने के बाद जो है इसको ऐड कर देंगे। अभी मेरे पास क्या हुआ, और फर्स्ट कॉलम में मैं यहाँ पे देखिए अभी टॉप, टॉप में क्या चाहिए, टॉप रो, आपको ये रो चाहिए क्या, उसके लिए पूछ रहा। नेक्स्ट टाइम में है ये लेफ्ट कॉलम, लेफ्ट कॉलम चाहिए क्या, वो भी लेना है। तो मैं इस दोनों को क्लिक कर रहा हूँ, जस्ट क्लिक कर दे रहा हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पे मैं ओके कर दे रहा हूँ, ठीक है। अगर ओके किया तो देखिए क्या हो गया आपका, जो मैं इसको बड़ा करके दिखाता हूँ, ठीक है। मैं इसका थोड़ा साइज इंक्रीज कर दे रहा हूँ ताकि आपको इजी हो, ठीक है। तो मैं साइज इंक्रीज कर दिया हूँ, ठीक है। अभी देखिए क्या हो गया, यहाँ पे सभी डेटा आपको मिल गया। मैं सम किया था, आप यहाँ पे देख सकते हो सभी का जो है सम होके ऑटोमेटिक जो है सभी सेल में आ गया है सम होके, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे हर्ष का जो है 96 आया है, जनवरी का हर्ष का 96 आया, 96 को सम करते हैं हर्ष का, देखते हैं हर्ष का यहाँ पे 32 है, ठीक है, 32 प्लस 32 64 प्लस 32, ठीक है, तो कितना आ गया 96 आ गया, टोटल वैल्यू जो है 96 आ गया, ठीक है। तो वो सभी को, और इस कॉलम में मैं क्या किया था, टॉप लेवल को और लेफ्ट लेवल जो एंट्री की इसमें नहीं किया था सेलेक्ट, ठीक है। तो इसमें बिना टॉप का और बिना लेफ्ट का आया। यहाँ देखिए सिर्फ टॉप को मैं सेलेक्ट किया था और लेफ्ट को भी सेलेक्ट किया था, दोनों आ गया, जनवरी फरवरी मार्च सभी का डेटा आ चुका है, ठीक है। अभी क्या हो रहा है, यहाँ पे अगर फर्स्ट में अगर कुछ यहाँ पे डेटा चेंज भी करूँगा तो यहाँ पे जो है चेंज नहीं होगा, ठीक है। एक और ऑप्शन इसे में है, ठीक है, वो भी देख लेता हूँ। डेटा कंसोलिडेशन में, डेटा में जाने के बाद यहाँ पे क्या था, डेटा कंसोलिडेशन, ठीक है, आ, इसको मैं डिलीट कर रहा हूँ, ऑलरेडी जो सिलेक्टेड है डिलीट कर दे रहा हूँ। अगर चाहे तो आप बिना डिलीट किए हुए ऑटोमेटिक अगर कुछ चेंज करना चाहते हैं तो ले कर सकते हैं, ठीक है। तो कैसे अप्लाई करेंगे इसको, मैं जो क्या चाहिए मुझे, सम चाहिए, काउंट चाहिए, एवरेज चाहिए, मीन चाहिए, तो ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, सम कर रहा हूँ, सम कर लिया, ठीक है। सम होने के बाद जो है यहाँ पे ब्राउज करेंगे, क्या मुझे चाहिए, सीट वन चाहिए, शीट वन में ये सभी डेटा चाहिए, सभी डेटा ले लिया, ठीक है, इसको ऐड कर लिया। नेक्स्ट में क्या चाहिए, शीट टू भी चाहिए, मतलब 2002 का डेटा चाहिए, इसको भी लेके सेलेक्ट कर लिया, ठीक है, उसको ऐड कर लिया वन बाय वन। नेक्स्ट में और भी डेटा चाहिए मुझे, और डेटा कौन सा चाहिए, ये 2003 का डेटा चाहिए। तीनों डेटा लेने के बाद ऐड कर दिया। अभी ऐड होने के बाद क्या है, मैं फर्स्ट में देखिए कि टॉप और लेफ्ट, टॉप में आने के बाद ये आ रहा है और लेफ्ट में आने के बाद ये भी आ रहा है, ठीक है। अभी यहाँ पे create link to source data, अभी लिंक क्रिएट कर रहा हूँ, ठीक है, इसमें मैं क्लिक कर रहा हूँ, देखता हूँ क्या होता है, ठीक है। अगर यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ, अगर ओके किया यहाँ पे देखिए तो क्या हो गया, ओके किया तो देखिए यहाँ पे जो है पूरा आ गया है। इसको मैं बड़ा कर दे रहा हूँ तो आपको दिखेगा, ठीक है। तो ये अभी क्या हो गया, यहाँ पे जो यहाँ पे जो आपका जो है देखिए फॉर्मूला के रूप में यहाँ पे आ गया, ठीक है। और ये सीट, सभी सीट्स का लिंक यहाँ पे एक पॉजिटिव, ये सभी में देखिए आपका क्या है, पॉजिटिव का क्रॉस नहीं आया है, लेकिन यहाँ पे क्या होगा, एक प्लस का चिन्ह आ गया है। अगर यहाँ पे प्लस चिन्ह को अगर प्रेस कर रहे हैं तो देखिए यहाँ पे क्या है, कंसोलिडेशन करके जनवरी का डेटा फर्स्ट सीट में कितना है, सेकंड सीट में कितना है, थर्ड सीट में कितना है, पूरा जो है डेटा आपको यहाँ पे नजर आ रहा है, ठीक है। तो ये पूरा जो है दो तीनों सीट का जो है, वन सीट का, टू सीट का और थ्री सीट का, सभी सीट का जो है डेटा यहाँ पे आपको दिखा रहा है। जैसे यहाँ फोर्टी दिखा रहा है, ठीक है। सीट वन का देखिए फोर्टी दिखा रहा है, सीट टू में कितना है, सिक्सटी है, यहाँ पे दिखा कितना रहा है, सिक्सटी दिखा रहा है, ठीक है। और सीट थ्री में कितना है, फिफ्टी है, और यहाँ पे दिखा कितना रहा है, देखिए फिफ्टी दिखा रहा है। तो तीनों डेटा को जो है सम करके दिखा रहा है। अभी यहाँ देखिए जनवरी का डेट कंसोलिडेट इस सभी का कंबाइन कितना है, 150 है। अगर मैं यहाँ पे चेंज कर दे रहा हूँ, यहाँ पे 40 है, इसको मैं 80 कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो अभी देखिए क्या हो गया, 80 चेंज किया यहाँ पे, अगर तो इसमें रिजल्ट में क्या पहले 150 था, अभी 40 ऐड किया तो यहाँ ऑटोमेटिक 190 हो गया। लेकिन प्रीवियस सीट सभी में क्या था, जितना था वही रहेगा, कुछ भी चेंज नहीं हुआ पहले का सीट में, जो भी था वही आ गया। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा, आपका जो है लिंक हो गया है प्रीवियस डेटा से, ठीक है। और लिंक होने के बाद जो है ये ऑटोमेटिक जो है चेंज हो गया। तो ये था हमारा फुल ऑल अबाउट कंसोलिडेट का किस तरह से यूज करते हैं, नहीं यूज करते, ठीक है, क्या है नहीं है। और मैं एक मैनुअल तरीका बताता हूँ सम मेथड से, ठीक है। उसमें क्या है, आप मैनुअली में जाके यहाँ पर अगर इक्वल कर रहे हैं, आ, सम करके, सम फार्मूला डाल के अगर इक्वल कर रहे हैं और सम प्रेस करके यहाँ पे नंबर वन मांगा जा रहा है, नंबर वन मैं इसको ले रहा हूँ, ठीक है, तो सीट वन को ले लिया, ठीक है, आ, प्लस कर दे रहा हूँ इसी में प्लस, और नंबर नंबर वन के बाद जो है कौन सा चाहिए, नंबर टू, नंबर टू में ये मिल गया 2002 का डेटा, ठीक है, और नंबर टू के बाद जो है नंबर थ्री ले रहा हूँ, थ्री को अगर यहाँ पे कर दिया तो अभी क्या हो रहा है, यहाँ पे वैल्यू कितना आ गया 190, ठीक है, 190 वैल्यू आ गया। यहाँ पे पहले इस सीट में कितना था 190 वैल्यू, ठीक है। तो ये सभी जो है मैनुअली हम जो है यहाँ पे सम फार्मूला भी डाल दिए तो ऑटोमेटिक आ जाएगा। और इसको अगर मैं ड्रैग किया तो सेम वे में जो है ये जो है लिंक होके जो है ड्रैग हो जाएगा और सभी सीट में जो है आपका ये फार्मूला इस तरह से भी आप यूज कर सकते हैं, ठीक है। ड्रैग होने के बाद जो आपको सेम रिजल्ट आएगा और रिजल्ट आने के बाद जो है आप इसको देखिए आ गया सेम रिजल्ट 190 है, 168 है लास्ट में, देखिए 168 सेम रिजल्ट आ गया। और अगर इसमें आप यहाँ पे वैल्यू कुछ चेंज करेंगे, 190 है यहाँ पे, तो यहाँ पे अगर 40 कर रहे हैं तो यहाँ पे चेंज किया मैं 40, तो आपका जो है सम मेथड में यहाँ भी चेंज हो गया, 40 रिड्यूस हो गया, ठीक है। पहले 190 था, अभी 140 आ गया, लेकिन यहाँ पे आपको ये वाला मेथड नहीं आया, ये भी नहीं आया, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग यूज कर सकते हैं, सम मेथड से भी कर सकते हैं, लेकिन CONSOLIDATE आपका पूरा डेटा मिलेगा, पूरा डेटा एक्सचेक्ट किया है यहाँ पे आप पूरा देख सकते हैं, ठीक है। लेकिन ये सभी फीचर आपको सम मेथड में नहीं मिलेगा, ठीक है। तो कैसा रहा वीडियो आप बताइएगा, ठीक है। तो आशा करता हूं कि आपको समझ में आया होगा, ठीक है। इस वीडियो में बस इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं कुछ और तरीके के साथ और भी मेथड के साथ, ठीक है। तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय।